top 4 best laptop for all categories के लिए तो भी अगर आप programming करते हो, coding करते हो, पढ़ते हो, पढ़ते हो, आफिस पर के लिए चाहिए, gaming के लिए चाहिए, video acting के लिए चाहिए, अगर आपने कोई भी heavy software यूज़ करना, अगर आपने like कोई भी loaded file पर काम करना, सभी categories के लिए यहर मैं आज आपको laptop बता करना है, आप कर सकते हो, अगर आपने gaming करने है, high graphic पर आप gaming करना चाहिए, आप normally easily कर सकोगे, प्लस भी अगर आपको office work के लिए चाहिए, student हो, पढ़ते हो, पढ़ते हो, आपके लिए best deal होने वाली, अगर आपने offline काम करना है, जा classes बरा लगाने है, अगर आपने online classes लगाने होगे, तो बात करते हैं, सीधा number 4 की, number 4 की बात करें, number 4 पर यार मैंने रखा है, MI notebook horizon को, अगर इस laptop की बात करो, सबसे पहले में आपको बता देना चाहता हो, कि इनकी build quality, प्लस इसका design, वो बहुत ज़्यादा इसको suit करता है, प्लस MI brand है, प्लस अगर आपका कोई काम ऐसा है कि आपको keyboard पे ज़्यादा काम करना पड़ता है, आपके लिए बहुत अगड़ा होने वाला है, प्लस इसके display quality बहुत अगड़ी है, आपको HD plus web camera साथ में free of cost देखने को मिलेगा, जो कि प्लस पर आजाता है, अगर आपने online classes लगानी है, आपके लिए, प्लस मैं आपको बता जाता है, 8GB RAM मिल जाते है, I5 10th generation के साथ देखने को मिलगा, तो specification के according देखा जाए, laptop पूरा loaded देखने को मिल जाता है, मैं आपको main specification बता देता हूँ, थोड़ी सी deeply बात कर लेते हैं, वाई, तो यह display की बातों को 40 inch full HD display मिल जाते है, जो की anti-glate display और processor की बातों को I5 10th generation के उनको window 10 मिल जाते है, बैंटरी की बात करूँ, आपको 10 hours का बैंटरी backup provide कर देता है, price की बात करूँ, उनको 51,000 के budget में MI notebook horizon देखने को मिल जाता है, तो यहर main specification मैं आपको बता दिया, MI notebook horizon के, अभी मैं इसके minus point की भी बात कर लेता हूँ, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा, इसका minus point सिर्फ यह देखने को मिलता है, कि आपको 8GB RAM तो मिल जाते है, लेकिन आपको upgrade करने का option नहीं मिलता, so that's why मैं इसको number 4 पर रखा, तो आप इस चीज़ को दियान में रखना, कि आपको RAM upgrade करने का option नहीं मिलता, जो की सच में एक minus point आ जाता है, तो आप देख लेना, अगर आप laptop जो है, वो सही लगता है, आप उसके और जा सकते हो, अगर आपकी कोई requirement है कि आपको 8GB RAM minimum बहुत है यार, अगर आपको इतने ही मतलों सही लगती है, तो आप इसके और जा सकते हो, अगर आपको 8GB RAM नहीं सही, आपको को काम ऐसा है कि आपको 16GB RAM चाहिए, अगर आपको 32GB RAM तो आपके लिए ये laptop बिल्कुल भी नहीं बना, इसलिए तो मैंने इसको number 4 पर रखा, अभी आगे बात करते है, number 3 की, number 3 की बात करो, number 3 पर यार, मैंने रखा Acer Aspire 5 को, सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर आपका प्रेट 50,000 से कम है, तो ये laptop आपको 45, 45,000 के budget में मिल जाता है, 45,000 के budget में आपको specification पूरे loaded मिल जाते हैं, बहुत अगड़े specification में, मैं आपको बताते हैं, तो हम सीधी बात करते हैं, specification की, तो ये डिस्प्ले की बातों को 40 इंच 4 HD प्लस डिस्प्ले मिल जाती है, जो की iPlus पैनल डिस्प्ले, प्रोसेसर की बातों क i5 10th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूं, आपको 8 GB RAM मिल जाते है, expandable आप कर सकते हो, प्रस आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाती है, SSD के benefit की अगर मैं बात करूं, तो भई SSD का benefit ये होता है, अगर आप startup अगर आज जल्दी transfer करना जाते हो, तो आपके लिए बहुत benefit करेगी as comparison किया ज लो होती है, ठीक है, अगर आप 2 GB या 3 GB की file transfer करते हो, तो इसको यार आदा गंटा 40 मिन ऐसे लगते है, लेकिन SSD में आपको ये चीज़ी नहीं देखने को मिलेगी, जो की सच में SSD ही लेनी चाहिए, अगर आप startup गरा ज्यादा transfer करते हो, ग्राफिक काड की बात करूं, आपको नवीड है, जीफो MX350 देखने को मिलेगा, उप्रेणी SSD की बातों को विंटो 10 मिल जाती है, बैंटरी लाइफ की बात करूं, आपको 8 आवस का बैंटरी लाइफ परवाइड कर देता है, प्राइस की बातों को 45 हों चले के 51,000 के budget में, Acer Aspire 5 ये specification के साथ देखने को मिल तो अगर आपने office बर के लिए चाहिए, student हो, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, अगर programming करने है, coding करने है, कोई heavy software यूज़ करना है, video editing करना चाहते हो, या gaming करना जाते हो, आप इस fake कर सकते हो, आपको 2 GB graphic card मिल जाता है, 8 GB RAM मिल जाते है, जिसको आप upgrade कर जाते हो, 16 GB तक, अगर आप बात करते है, number 2 की, तो अभी बात करते है, number 2 की, लेकिन मैं आपको कहा देना जाता हूँ, number 2 and number 1 को, दोनों को मैंने combine कर दिया, because दोनों ही laptop जो वो Acer की आउर से ही आते है, इस budget range में Acer बहुत जादा सही कर रहा है, तो मैं आपको बता देता हूँ, दो laptops के बारे में मैं बा आपको gaming design से matter कुछ भी नहीं करता, आपको specification loaded चाहिए कि अगर आपने कोई heavy software यूज करना है, gaming करना है, video acting करना है, आपके लिए best होने बला, Acer Nitro 5, sorry, पहले मैं कल तो बोली लगा था, आपके लिए best हो सकता है, Acer Nitro 5, आप जा सकते हो, Acer Nitro 5 की और वो बहुत जाता है, तो अगर आपको gaming करना जाते हो, मैंने आपको बता दिया, अगर आपको office बर के लिए चाहिए, मैंने आपको भी बता दिया, अभी बात करते है, दोनों के main specification की थोड़ा से deeply बात कर लेती, तो यह display की बातों को 15.16 full HD plus display मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती, तो 16 refresh rate यार average display होती ह इतना तगड़ा भी नहीं कह सकता है, इतना इसको गलत भी नहीं कह सकता है, इस चीज को आप दियान में रखना, processor की बातों को i5 19th generation के साथ मिलता है, storage की बात करूँ, आपको 8GB RAM मिल जाती है, upper grade आप कर सकते हो, 32GB प्लस आपको 5GB SSD देखने को मिल जाती, graphic card की बातों को GTX 1650 204GB मिल जाता है, उप्रेणी से इस तर की बातों को Windows 10 मिल जाती है, प्लस आपको fingerprint वगारा भी देखने को मिल जाती है, battery की बात करूँ, आपको 7 hours का battery backup प्रवाइड कर देता है, price की बात करूँ, इसका price आपको 50,000 से लेके 54,000 के बिटर में Acer Aspire 7 देखने को मिल जाएगा, तो यहर अब भी बात करते हैं, इस से Nitro 5 की तो डिस्प्ले की बातों को 15.6-inch Full HD plus IPS पैनल डिस्प्ले मिल जाती है, जो की 16 refresh rate के साथ आती है, आप वर सासर की बात करूँ, इसमें भी आपको AMD Ryzen 5 देखने को मिल जाती है, 3500HS के साथ है, storage की बातों को 8GB RAM मिल जाती है, अपको 26 hours का battery backup provide कर देता है, price की बात करूँ, आपको 57,000 के budget में इस से Nitro 5 देखने को मिल जाएगा, तो यहर main specification मैंने आपको दोनों ही laptop के बता दिये, मुझे पता है, मैंने जो आपको laptop बता है, उनका price जो है, वो 50,000 से अपर चला जाता है, तो यहर अगर आप extra पी कर सकते हो, तो म मतलब अगर आपका budget 50,000 से भी कम है, तो Acer Spire 5 आपके लिए best deal हो सकता है, इस price range में Acer बहुत तगड़ा है, अगर आपका budget 30,000 होता है, तो मैं आपको Lenovo laptop के और जाने को कहता है, विकर उतने price range में Lenovo बहुत तगड़ा कर रहा है, लेकिन अगर आपका budget 45,000 से लेके 55,000 हो जा जाहिए programming करने है, coding करने है, जागर आपने as a creator काम करना, as a developer काम करना, जा कोई भी loaded file पे काम करना, आप सभी के लिए जो मैंने आपको laptop बता है, वो बहुत अगरे होने वाले है, तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है, खतम, अगर आपको मेरी बेच्छे लगी वीडियिको लाइक करती है, ख्मेट करती है शAccger करती है, जो रखना, दोस्तों के भी दोस्तों को calculating उनको करती हिचा पहले है चाहरा है, चाहजहीं ャतर वीडियो करती है और लेक्रभा जाय उत्या इन सब्सक्राइब कर देच्छे गोने को मिल जाएगा उसको चाह ल में मिलते नाक्स वीडियो में ने वीडिको जाते तेंक यू